अब हम समझेंगे दाब आयतन कार्य। तो दाब आयतन कार्य द्वारा भी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन हो सकता है। बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिसमें कि गैसें होती हैं, गैसों के द्वारा भी आंतरिक कार्य किया जाता है। तो जब दाब के विरुद्ध किसी गैस में प्रसार होता है तो यहाँ दाब के विरुद्ध कार्य हुआ, तो यहाँ जो हम कार्य की गणना करते हैं उसे दाब आयतन कार्य या पीवी वर्क के द्वारा। चलिए अब हम समझते हैं। इसके लिए एक पिस्टन लिया गया जो कि घर्षण रहित है। यहाँ पर एक सिलेंडर में इस पिस्टन को रखा गया। इस सिलेंडर के अंदर एक मोल गैस है। एक मोल गैस, यहाँ इसका जो आयतन होगा वो है वी आई, प्रारंभिक आयतन वी आई है। घर्षण रहित जो पिस्टन है उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए होगा और पिस्टन द्वारा चली गई जो दूरी है या तय की गई दूरी एल से दर्शाया जाएगा। इस पूरे सिलेंडर में जो गैस रखा हुआ है उसका आयतन हमने देखा वी आई। जब यहाँ पिस्टन द्वारा कार्य किया जाएगा यानी पिस्टन द्वारा दाब लगाया जाएगा तो यह दाब उच्च होगा। इसे हम बाह्य दाब के रूप में दर्शा सकते हैं। इस पूरे सिलेंडर में जो गैस रखी हुई है उसका दाब है P। Piston द्वारा जब यहाँ पर दाब डाला जाता है तो यहाँ पर पी ई एक्स है वह दाब, बाह्य दाब, तो तब तक यह दाब डाला जाएगा जब तक कि पी ई एक्स पी के इक्वल ना हो जाए। अब यहाँ पर जो आयतन में परिवर्तन है यानी डेल्टा वी, तो यह आयतन में परिवर्तन अंतिम आयतन एवं प्रारंभिक आयतन के अंतर से समझ सकते हैं। तो delta V equal to V F minus V I यानी final volume minus initial volume. तो इस तरह से हम आयतन परिवर्तन को लिख सकते हैं। तो जब भी कभी हम देखेंगे आयतन परिवर्तन बराबर होता है यहाँ दूरी गुणा क्षेत्रफल, तो दूरी यहाँ पर L है यानी पिस्टन द्वारा चली गई दूरी L इंटू ए यानी पिस्टन के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। दाब बराबर बल बटा क्षेत्रफल होता है, तो दाब को हम दर्शा सकते हैं P यानी प्रेशर से, और बल फोर्स यहाँ F से दर्शाया जाएगा, क्षेत्रफल A से मतलब एरिया। तो अब हम यहाँ पर F के लिए लिख सकते हैं P इंटू ए। तो जब यहाँ पर P लिखा जा रहा है तो P हमने देखा कि P E X P के इक्वल हो सकता है और तब तक दाब को लगाया जा रहा है पिस्टन द्वारा। तो P की जगह हम लिख सकते हैं P E X into A, तो F equal to P E X into A.
तंत्र पर यदि कार्य किया जा रहा है तो तंत्र पर कार्य किया जाने पर W बराबर F into L यानी कार्य बराबर बल गुणा दूरी। तो बल की जगह पर हम लिख सकते हैं F equal to P E X into A into L. हमने देखा आयतन परिवर्तन यानी delta V equal to A into L. तो अब हम P E X into delta V लिख सकते हैं क्योंकि delta V equal to A into L है। तो W बराबर होगा P E X delta V, क्योंकि यहाँ पर A into L आयतन परिवर्तन को दर्शाता है। तो जब कभी भी तंत्र द्वारा यहाँ पर कार्य हो रहा है तो तंत्र द्वारा कार्य है तो यहाँ पर प्रसार कार्य होगा, क्योंकि तंत्र यहाँ पर गैस सिलेंडर में भरा हुआ है। तो जब ये गैस पिस्टन को बाहर की ओर ढकेलता है तो इसका अर्थ है कि तंत्र द्वारा कार्य हो रहा है। और जब कभी भी तंत्र पर कार्य हो रहा है, इसका मतलब है कि पिस्टन द्वारा गैस को नीचे की ओर ढकेला जाता है। तो यहाँ हम दो प्रकार से इस चिन्ह को समझ सकते हैं एसआई कन्वेंशन के आधार पर। यदि धनात्मक चिन्ह है, इसका अर्थ क्या है कि तंत्र पर कार्य हो रहा है, और यदि W equal to negative है यानी तंत्र द्वारा कार्य किया जा रहा है। तो इसे समझने के लिए अब हम चिन्ह परिपाटी के आधार पर इसे देखेंगे। तो यदि W equal to P E X into delta V, अब यहाँ पर W equal to minus P E X into delta V, तो minus P E X into delta V को हम लिख सकते हैं V F minus V I. अब इसे हम दो प्रकार से समझेंगे, एक हम समझेंगे संकुचन कार्य और एक हम समझेंगे प्रसार कार्य के रूप में। तो संकुचन कार्य में किस प्रकार से आयतन में परिवर्तन होगा, कौन सा आयतन अधिक होगा, कौन सा आयतन कम होगा, ये हम समझते हैं। तो संकुचन कार्य में V F less than V I, V F यानी फाइनल वॉल्यूम, चूँकि यहाँ संकुचन हो रहा है तो गैस पर यहाँ पे कार्य हो रहा है, तो फाइनल जो वॉल्यूम होगी वो कम होगी, इनिशियल वॉल्यूम यहाँ पे ज़्यादा होगी। तो यहाँ W equal to minus P E X delta V, तो minus P E X into V F minus V I. तो चूँकि यहाँ वी एफ की वैल्यू we आई से कम है, तो जब हम वी आई से वी एफ को माइनस करेंगे, क्योंकि वी आई की वैल्यू ज़्यादा है, तो हमारे पास जो मान आएगा वो निगेटिव होगा। तो वह निगेटिव मान और सामने जो ये ऋण चिन्ह लगा है यह निगेटिव, दोनों निगेटिव निगेटिव होगा पॉजिटिव। तो अब W equal to क्या होगा, पॉजिटिव। तो यहाँ पर चूँकि संकुचन हो रहा है तो कार्य यहाँ पर धनात्मक है। इसी प्रकार यदि हम प्रसार कार्य को लेंगे तो प्रसार कार्य में चूँकि गैस द्वारा पिस्टन पर दबाव डाला जा रहा है, यानी गैस द्वारा कार्य हो रहा है, तो फाइनल जो वॉल्यूम होगी वो ज़्यादा होगी, तो V F is greater than V I. तो जब हम इस परिवर्तन को ज्ञात करेंगे तो W equal to हमें यहाँ पर लिखना है minus P E X into delta V. तो यदि वी एफ की वैल्यू ज़्यादा है तो यहाँ पर वी एफ अधिक है वी आई से, तो मान यहाँ धनात्मक आएगा और सामने माइनस चिन्ह लगा है तो W equal to ऋणात्मक होगा। तो यहाँ तंत्र द्वारा कार्य किया जा रहा है, यानी प्रसार कार्य हो रहा है, जहाँ फाइनल वॉल्यूम इनिशियल वॉल्यूम से अधिक है। तो आपको यही समझना है कि प्रसार कार्य हो रहा है तो वहाँ फाइनल वॉल्यूम इनिशियल वॉल्यूम से अधिक होगा, और जब संकुचन कार्य होता है तो वहाँ पर जो फाइनल वॉल्यूम है वो इनिशियल वॉल्यूम से कम होता है। तो इस आधार पर हम W equal to minus P delta V calculate कर सकते हैं, यानी दाब आयतन कार्य की गणना कर सकते हैं। जैसे हमने देखा दाब आयतन कार्य यानी पी वी प्रसार कार्य, तो उसे यदि हम ग्राफ के रूप में समझेंगे तो ग्राफ यदि आयतन और दाब के मध्य खींचा गया है तो यहाँ पर यदि संपीड़न कार्य होता है तो किस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होगा। यहाँ यदि संकुचन के प्रत्येक अलग-अलग जो पद होते हैं तो वहाँ पर दाब यदि स्थिर नहीं है तो यहाँ कई पदों में वो बदलता रहे, ये दाब जो है वो स्थिर ना होकर हर पद में अलग-अलग होता रहे, बदलता रहे, तो कुल कार्य सभी पदों में हुए कार्यों का योग होता है। तो कुल कार्य को यहाँ पर हम दर्शा सकते हैं जितने पदों में अलग-अलग कार्य होता है, तो समेशन ऑफ वर्क, तो यहाँ W equal to minus summation of P delta V। अब यहाँ जो ग्राफ है वह निश्चित पदों में संपीड़न को दर्शाता है और यहाँ पर जो किया गया कार्य है वो इस छायादार भाग द्वारा दर्शाया जा रहा है। यदि सूक्ष्म रूप से दाब को बढ़ाया जाएगा तो आयतन में भी सूक्ष्म परिवर्तन होगा। सूक्ष्म रूप से यदि दाब को घटाया जाएगा तो आयतन में भी सूक्ष्म रूप से परिवर्तन होगा। तो दूसरा जो हम देखेंगे कि यदि दाब स्थिर नहीं है और इसमें ऐसा परिवर्तन हो कि हमेशा गैस के दाब से अनंत सूक्ष्म अधिक हो, तो संकुचन के प्रत्येक पद में आयतन सूक्ष्म भाग के बराबर कम होगा। तो यहाँ W equal to minus V I to V F integral यहाँ ले रहे हैं क्योंकि इंटीग्रेशन कर रहे हैं वी आई से वी एफ यानी इनिशियल वॉल्यूम से फाइनल वॉल्यूम तक सूक्ष्म रूप से क्या परिवर्तन हो रहा है, तो P E X D V.
तो डी वी यहाँ पर सूक्ष्म रूप से आयतन में परिवर्तन को दर्शाता है, जबकि यहाँ पर आयतन में परिवर्तन इनिशियल टू फाइनल को दर्शा रहा है और इंटीग्रेशन के फॉर्म में इसे हमने लिखा है। तो यहाँ जो कर्व प्राप्त हुआ है पीवी वक्र, वो यहाँ पर दर्शाता है अनंत पदों में यदि उत्क्रमणीय प्रोसेस हो रहा है तो यहाँ किया गया जो कार्य है वो छायादार भाग को दर्शाता है। तो इस प्रकार हमने समझा कि कैसे अलग-अलग पदों में कार्य होता है। तो प्रत्येक पद में होने वाले कार्य को हमने कंबाइंड रूप से लिखा, समेशन ऑफ वर्क के रूप में लिखा, और सूक्ष्म जो अलग-अलग पद हैं उसमें होने वाले कार्य को हम वी आई से वी एफ तक जाने में किस प्रकार परिवर्तन हुआ सूक्ष्म रूप से, उसे हमने संकुचन की स्थिति में जो बाह्य दाब है, तो यहाँ पी ई एक्स को हम बाह्य दाब के रूप में दर्शाते हैं। तो बाह्य दाब यहाँ पर बराबर होता है आंतरिक दाब प्लस डी पी यानी दाब में सूक्ष्म परिवर्तन के। और यदि प्रसार कार्य है यहाँ पर, यदि प्रसारण होता है तो यहाँ जो बाह्य दाब होगा वह आंतरिक दाब से हमेशा कम होता है। तो यहाँ हम सूत्र को लिख सकते हैं P E X equal to P I N minus D P. तो यहाँ हम माइनस को हटाकर इस तरह भी लिख सकते हैं P E X equal to P I N plus minus D P. तो ये जो डी पी है दाब में सूक्ष्म परिवर्तन को दर्शाता है। तो पी ई एक्स बाह्य दाब है जो संकुचन की स्थिति में अलग तरीके से कार्य करेगा और प्रसार की स्थिति में अलग तरीके से कार्य करता है। तो यहाँ यदि कोई भी परिवर्तन होता है तो कोई भी परिवर्तन उत्क्रमणीय है तो तब तक यह उत्क्रमणीय परिवर्तन होगा कि यहाँ पर जब अनंत सूक्ष्म परिवर्तन द्वारा उत्क्रमित किया जा सके, या हम कह सकते हैं कि कोई भी परिवर्तन उत्क्रमणीय तभी होगा जब किसी भी क्षण अनंत सूक्ष्म परिवर्तन करके उसको उत्क्रमित किया जा सके। तो यहाँ पूरी स्थिति में तंत्र और परिवेश के मध्य जो साम्यावस्था की स्थिति है वो बनी रहती है, तब हम इसे उत्क्रमणीय प्रक्रम भी कहते हैं। इसके अलावा प्रकृति में जितने भी प्रक्रम होते हैं वो अनुत्क्रमणीय होते हैं, यानी उत्क्रमणीय प्रक्रम में किसी भी क्षण सूक्ष्म परिवर्तन करके उस प्रक्रम को उत्क्रमित किया जा सकता है और सभी स्थिति में यहाँ तंत्र और परिवेश के मध्य साम्यावस्था स्थापित रहती है। तो उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए यानी डब्लू रिवर्सिबल को हम कैसे दर्शा सकते हैं? तो यहाँ हम W reversible equal to minus V I to V F integral यहाँ P E X D V.
पी ई एक्स यहाँ पर बाह्य दाब को दर्शाता है और डी वी यहाँ आयतन में सूक्ष्म परिवर्तन को दर्शाता है। पी ई एक्स की जगह पर सूत्र को लिख सकते हैं। पी ई एक्स बराबर हमने पढ़ा था P I N plus minus D P, तो पी ई एक्स की जगह पर हम लिख सकते हैं P I N plus minus D P और डी वी तो है ही। तो अब जो सूत्र आएगा W reversible equal to minus V I to V F, integration हो रहा है यहाँ P I N plus minus D P D V, bracket close करके। अब इसे यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं तो P I N D V होगा और डी पी और डी वी ये मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ डी पी और डी वी जो है इसके मल्टीप्लिकेशन को हम नगण्य मान सकते हैं। तो आयतन में सूक्ष्म परिवर्तन, दाब में सूक्ष्म परिवर्तन, इसे हम नगण्य कर लेते हैं। तो डी पी इंटू डी वी को नगण्य मानने पर जो स्थिति आएगी वो होगी W reversible equal to minus V I to V F, समाकलन हो रहा है यहाँ पर P I N D V. तो ये जो डी वी परिवर्तन हो रहा है वो वी आई से वी एफ की तरफ हो रहा है। तो यहाँ पर यदि हम आदर्श गैस समीकरण के आधार पर इसे दर्शाएं के लिए दर्शाएंगे, आदर्श गैस समीकरण P V equal to N R T होता है। यहाँ पर यदि P ज्ञात करेंगे तो N upon V R T होगा। जो हमने पढ़ा डिफरेंशियल चेंज के आधार पर अलग-अलग मेथड में, तो समतापीय जो प्रोसेस होते हैं वहाँ पर इस समीकरण को हम नए रूप में देख सकते हैं। जैसे यहाँ यदि हम आदर्श गैस का समतापीय प्रसार देखें तो W reversible equal to minus V I to V F integration P I N D V, ये हमने पढ़ा ही है। यहाँ पर जो पी आई एन है उसकी जगह हम लिख सकते हैं N R T upon V. अब जो हमारे पास सूत्र आता है वो है W reversible equal to minus V I to V F integration N R T D V upon V. चूँकि यहाँ इंटीग्रेशन हो रहा है, वी आई से वी एफ तक हम परिवर्तन को देख रहे हैं, तो डी वी अपॉन we. तो यहाँ जो डी वी अपॉन we है इसका जब इंटीग्रेशन करते हैं तो आता है लॉग यहाँ पर वी। तो लॉग we है, लेकिन चूंकि परिवर्तन V I to V F है, मतलब इनिशियल टू फाइनल है, तो जो सूत्र होगा वो V F upon V I के फॉर्म में लिखा जाएगा। तो फाइनल जो फॉर्मूला आता है हमारे पास W reversible equal to minus N R T log, log को हम एल एन के फॉर्म में लिख रहे हैं, V F upon V I.
तो V F upon V I है और यहाँ यदि लॉग का हम 10 आधार लेंगे तो सामने 2.303 से मल्टीप्लाई करेंगे तो W reversible equal to minus 2.303 N R T log V F upon V I. अब यहाँ जो आयतन में परिवर्तन को हमने दर्शाया, चूँकि V F upon V I लिखे हैं, यदि इसे हम दाब के रूप में लिखेंगे तो यही सूत्र परिवर्तित हो जाएगा। दाब और आयतन में व्युत्क्रमानुपाती का संबंध होता है, दाब बढ़ाने पर आयतन में कमी होती है, दाब घटाने पर आयतन में वृद्धि होती है। तो यही सूत्र यदि दाब के रूप में लिखा जाएगा तो W reversible equal to minus two point three zero three N R T log ten base लिखना है और यहाँ पर P I upon P F होगा, क्योंकि जब हम आयतन के लिए लिखते हैं तो V F upon V I लिखते हैं और दाब के लिए लिखना है तो ऊपर P I upon P F लिखेंगे। तो ये हमने जाना कि समतापीय जो प्रोसेस है उसमें किस तरह से हम सूत्र को, कार्य को या रिवर्सिबल वर्क कैसे हम शो कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे फ्री एक्सपांशन या मुक्त प्रसरण या मुक्त प्रसार। तो किसी भी गैस का जो निर्वात में प्रसार होता है उसे हम मुक्त प्रसार कहते हैं। P E X equal to शून्य, यहाँ पर जो बाह्य दाब है वह शून्य है। तो किसी आदर्श गैस के लिए यदि हम मुक्त प्रसार को देखते हैं तो वो अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग स्थिति तक पहुँच सकते हैं। अलग-अलग स्थिति में सबसे पहला हम देखेंगे कि यदि आदर्श गैस में जो मुक्त प्रसार हो रहा है P E X equal to हमने शून्य कहा इसे, तो यदि उत्क्रमणीय प्रोसेस हो या अनुत्क्रमणीय प्रोसेस हो, दोनों स्थिति में आदर्श गैस द्वारा जो किया गया कार्य है वह शून्य होगा, तो W equal to शून्य। और यदि आयतन स्थिर है तो डेल्टा V equal to शून्य। तो उष्मागतिकी का प्रथम नियम है कि delta U equal to Q plus W. तो W equal to हम लिख सकते हैं माइनस पी डेल्टा वी, जो हमने दाब आयतन कार्य पढ़ा। तो डेल्टा V equal to शून्य यदि है तो यहाँ पर भी कार्य होगा शून्य। तो यहाँ W की जगह पर हम लिख सकते हैं शून्य। तो अब सूत्र क्या आएगा, delta U equal to Q. Q V हमने लिखा, क्यू वी यहाँ पर शो हो रहा है स्थिर आयतन पर जो अवशोषित और उत्सर्जित ऊष्मा है।
वह आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होती है।
आदर्श गैस के लिए समतापीय एवं मुक्त प्रसरण को किस प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है? तो किसी भी तंत्र के लिए जो उत्क्रमणीय प्रक्रम है या अनुत्क्रमणीय प्रक्रम है और समतापीय जो प्रक्रम है जहाँ पर तापमान स्थिर होता है, तो इसे किस प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है, प्रथम नियम के अनुसार इसे हम सीखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर कि यदि W equal to शून्य है, यानी अगर समतापीय प्रक्रम है तो पूरे प्रक्रम के दौरान तापमान स्थिर होगा, यानी डेल्टा टी इक्वल टू शून्य है। पी ई एक्स यहाँ पर दाब को व्यक्त करता है, P E x equal to शून्य। यदि हम कार्य बराबर शून्य लेते हैं तो पी ई एक्स बराबर भी शून्य। उष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है delta U equal to Q plus W, इसको समतापीय जो प्रक्रम है अनुत्क्रमणीय उत्क्रमणीय प्रक्रमों के लिए कैसे व्यक्त कर सकते हैं इसे सीखेंगे। तो सबसे पहला जो प्रकार है समतापीय अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए Q बराबर minus W equal to P E X V F minus V I, इस प्रकार सूत्र हम लिख सकते हैं। यहाँ जो वी एफ है ये फाइनल वॉल्यूम यानी अंतिम जो आयतन है उसको दर्शाता है और वी आई प्रारंभिक आयतन यानी इनिशियल वॉल्यूम को शो करता है। तो यहाँ समतापी प्रक्रम को हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। दूसरा है समतापीय उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए जो सूत्र है उसे हम कैसे व्यक्त कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि Q बराबर minus W equal to N R T L N V F upon V I. तो यहाँ जो एल एन है वो लॉग को दर्शाता है, नेचुरल लॉग को। इसे हम यदि 10 आधार करके व्यक्त करेंगे तो यही सूत्र किस प्रकार से परिवर्तित होगा, चलिए देखते हैं। यहाँ पर Q बराबर होगा 2.303 N R T log V F upon V I. तो जब हम लॉग 10 आधार लेते हैं तो 2.303 से मल्टीप्लाई करते हैं और यहाँ पर भी V F upon V I लिखते हैं। जो वी एफ है वो फाइनल वॉल्यूम को शो करता है और जो वी आई है वो इनिशियल वॉल्यूम को शो कर रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ समतापीय जो उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए हम उष्मागति के प्रथम नियम के आधार पर इसे व्यक्त कर सकते हैं। यदि रुद्धोष्म प्रक्रम है तो रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए Q equal to शून्य होता है। तो यदि Q equal to शून्य है तो यहाँ पर हम delta U equal to W लिख सकते हैं क्योंकि Q शून्य है। तो यहाँ पर हम उष्मागति के प्रथम नियम के अनुसार जैसे delta U equal to Q plus W है, चूँकि यहाँ पर हम Q equal to शून्य लेते हैं तो delta U equal to W लिखा जा सकता है।
एक आदर्श गैस के शून्य दशमलव सात पाँच अणु समतापीय एवं उत्क्रमणीय रूप से 27 डिग्री सेंटीग्रेड पर 15 लीटर से 25 लीटर तक प्रसारित होती है। तो W, Q एवं डेल्टा U की गणना कीजिए। यहाँ पर N बराबर है शून्य दशमलव सात पाँच अणु, R gas स्थिरांक है, इसका मान हम लेंगे आठ दशमलव तीन एक चार जूल प्रति केल्विन प्रति मोल, तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड। चूँकि 27 डिग्री सेंटीग्रेड में है तो इसे हम 273 प्लस करके केल्विन में परिवर्तन कर देंगे। तो 27 धन 273 बराबर 300 केल्विन। यहाँ पर समतापी एवं उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए कार्य बराबर है माइनस दो दशमलव तीन शून्य तीन N R T log V two upon V one. मान रखेंगे minus two point three zero three into N की वैल्यू है point seven five into R की value eight point three one four into temperature three hundred log, चूँकि यहाँ पर 15 लीटर से 25 लीटर तक आयतन में परिवर्तन हो रहा है तो अंतिम आयतन यहाँ पर 25 है, तो V2 के स्थान पर हम लिखेंगे 25 और नीचे V1 के स्थान पर हम लिखेंगे 15। हल करने पर यहाँ पर आता है minus nine fifty five point five joule. जब इसे हम हल करते हैं तो चूँकि log 25 अपॉन फिफ्टीन है तो इसे हम सरल कर सकते हैं, तो log, log five by three करके इसे हल कर सकते हैं। तो log five minus log three की वैल्यू जो भी आएगी उसके आधार पर हम मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल सकते हैं। प्रथम नियम के अनुसार डेल्टा यू बराबर Q plus W, तो डेल्टा यू शून्य है तो डेल्टा यू यानी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य बराबर Q plus W। तो जब यहाँ पर Q बराबर माइनस डब्ल्यू लिखेंगे तो चूँकि W की value minus nine fifty five point five joule प्राप्त हुई है तो हम यहाँ पर माइनस फिर into minus nine fifty five point five लिखते हैं, तो यहाँ Q की वैल्यू आएगी nine fifty five point five joule. अगला प्रश्न, एक गैस के समतापीय एवं उत्क्रमणीय रूप से 20 घन मीटर में 40 घन मीटर तक 27 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रसारित होने में कुल किया गया कार्य पाँच दशमलव पाँच चार एक किलो जूल पाया गया।
तो गैस के अणुओं की संख्या की गणना कीजिए। तो यहाँ पर भी जो सूत्र है वो समतापी एवं उत्क्रमणीय प्रक्रम द्वारा किए गए कार्य के आधार पर होगा। तो W बराबर minus two point three zero three N R T log V two by V one. तो आर की वैल्यू हमने देखा eight point three one four joule per kelvin per mole. Temperature यहाँ भी हम सेंटीग्रेड को केल्विन में परिवर्तित करेंगे तो 27 डिग्री सेंटीग्रेड है plus two seventy three equal to three hundred kelvin. और V one we one यानी प्रारंभिक जो आयतन है वो है 20 और अंतिम आयतन है यहाँ पे 40 घन मीटर। तो कार्य बराबर 541 किलो जूल। जब हम इसे हल करते हैं तो चूँकि किलो जूल में है तो जूल में परिवर्तित करने के लिए हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो जूल में यह कार्य होगा 5541 जूल। सूत्र में वैल्यूज़ को रखेंगे तो कार्य की जगह पर 5541 equal to two point three zero three into N, N चूँकि यहाँ निकालना है, गैस के अणुओं की संख्या है, into eight point three one four into three hundred log forty by twenty. चूँकि यहाँ लॉग फोर्टी बाई ट्वेंटी है तो इसे हम सरल कर सकते हैं ज़ीरो ज़ीरो कट करके, और यहाँ पर चूँकि हम लॉग टू की वैल्यू देख सकते हैं तो लॉग टू की वैल्यू होती है point three zero one zero. तो उस आधार पर जब हम सभी को कैलकुलेट करेंगे तो मान प्राप्त होता है one seven two nine point one six N. अब एन चूँकि यहाँ अणुओं की संख्या, मोलों की संख्या ज्ञात कर रहे हैं गैस के लिए, तो एन बराबर होगा five five four one upon one seven two nine point one six, हल करने पर प्राप्त होगा थ्री पॉइंट टू ज़ीरो फोर अणु। अगला प्रश्न है, अब यह प्रश्न दाब पर आधारित है। पाँच मोल आदर्श गैस का समतापीय एवं उत्क्रमणीय विधि द्वारा संकुचन करने पर दाब दो वायुमंडलीय दाब से दस वायुमंडलीय दाब पर दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर करने के लिए अधिकतम कार्य की गणना कीजिए। यानी दाब को जब दो वायुमंडलीय दाब से दस वायुमंडलीय दाब तक संकुचित करेंगे, दाब बढ़ाएंगे, तो यहाँ पर अधिकतम कार्य कितना होगा। तो W बराबर minus two point three zero three N R T log, हमने जब वॉल्यूम के लिए इस फॉर्मूला को लिया था तो V two by V one किए थे, चूँकि वॉल्यूम और प्रेशर में व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है, तो अब जो सूत्र होगा log P one by P two.
तो वैल्यू रखने पर 2.303 इंटू फाइव जो कि पाँच मोल है, आर की वैल्यू 8.314 इंटू टेम्परेचर दो सौ अंठानवे दिया है तो 298 इंटू लॉग टू क्योंकि प्रारंभिक दाब है टू और अंतिम दाब है टेन तो टू बाई टेन। तो इसे भी हम सरल कर सकते हैं, वन बाई फाइव कर सकते हैं, तो log one minus log five करके वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो जो मान आएगा वो होगा minus one point nine nine four into ten to the power four joule.